बरमकेला छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले में एक छोटे से गांव से किसान मुकेश चौधरी ने अपनी मेहनत से कृषि के क्षेत्र में डॉक्टर खूबचंद बघेल कृषि से सम्मानित किया गया। हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य उत्सव हुआ था, जिसमें सम्मानित हुए। आपको बता दें कि मुकेश चौधरी के द्वारा चौदह प्रकार की धान की खेती की गई, जिसमें वह बारह एकड़ में खेती कर रहे हैं। शासन के द्वारा निम्न योजनाओं को इनके द्वारा कृषि विभाग के मार्गदर्शन से धान की खेती, दलहन, उड़द, मूंग, सरसों, गेहूं आदि अन्य सभी प्रकार के फल सब्जी की खेती की जाती है। इनके द्वारा विशेषकर जैविक खेती को महत्व दिया जाता है। मुकेश चौधरी ने हमारे संवाददाता को बताया कि शासन के द्वारा जो गाइडलाइन कृषि विभाग द्वारा दी जाती है, उसे मैं पूरी तरह से समझकर अपना उपयोग करता हूं। बरमकेला क्षेत्र में एफबीओ का संगठन तैयार कर रहा हूं, जिसमें गांव-गांव जाके किसानों को जागरूक कर रहा हूं कि संगठन से जुड़ने में बहुत लाभ प्राप्त होते हैं। संगठन में जुड़ने से शासन के द्वारा खेती के बारे में सिखाया जाता है। पिछले साल मैंने ग्रीन राइस लगाया था, जिसमें अच्छी कीमत प्राप्त हुई। छत्तीसगढ़ शासन की महत्वाकांक्षी योजना राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत देसी एवं सुगंधित धान खेती करने के लिए किसानों को प्रेरित किया जा रहा है। अभी मैंने कुल बारह एकड़ में नई किस्म की धान खेतों में red rice, zinc rice, Dubraj, red rice, green rice, Telangana Sonar, Ramjeera, Tulsi Manjari, H M T Varsha, Badshah Bhog, एक रेड राइस, प्रोटीन राइस, देसी H M T, basmati rice, चौदह प्रकार की नई किस्म की धान खेती को तैयार किया गया है।
जी बताएंगे आप विभिन्न प्रकार की खेती किए हैं धान की, इसके बारे में बताएंगे।
मैं तो अठारह प्रकार के जो देसी और सुगंधित धान है ओला खेत में अपन लगाए हों। यह रकबा में लगभग बारह एकड़ से ऊपर है मोर पूरा देसी और सुगंधित धान है केवल। और जो अन्य धान है, स्वर्णा धान है, हमन हर लगभग सब मिला के चालीस एकड़ की खेती करथन मैं, जिनमें बारह एकड़ देसी और सुगंधित धान लगाए हों। एमे जो है ग्रीन राइस, ब्लैक बर्मा, यह काला चावल है, ग्रीन राइस और हरा चावल है, रेड राइस है, लाल चावल है, और एच एम टी वर्षा है, सुगंधित है, ऐसे करके बादशाह भोग, झीली, तुलसी मंजरी, ऐसे करके अठारह प्रकार के सुगंधित और देसी धान लगाए हैं। एकर लगाए के मोर उद्देश्य ये है कि पहला तो जो शासन की योजना है हमारे छत्तीसगढ़ शासन के, अ, धान के बदली देसी धान, दलहन तिलहन, अ, वृक्षारोपण करके लगा किसान मन, तो एक योजना के अंतर्गत मैं लगाए हैं अभी। और जो है मैं ठेका में भी लेके काम करे हैं मैं। और दूसरा ये है कि ये ला खरे के बाद अपन धान के बेचे के जो समस्या रहथे, ये समस्या हम मोठा नहीं आए ऐसे करके मैं सोचे हूँ। ये देसी धान सुगंधित धान के अतकी मार्केट में डिमांड है, जेन ला हमन पूरा पिछले साल में नहीं कर पा रहे हैं, पूरा सब किसान मन तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं। तो इस साल अधिक रकबा में खेती करके सुगंधित चावल के जो डिमांड है देश विदेश तक भी है, एकर माध्यम से हमन एला करत हन। एकर बर हमन एक एफ पी ओ बनाए हन, किसान उत्पादक संगठन, जेकर माध्यम से हमन बाहरी मार्केटिंग करबो और जो किसान मन ला हमन अच्छा से बताबो हमन पहली करबो तो किसान मन देख के अपन ला देख के करथे ओमन। और कई किसान मोर खेत ला के देखिन ना तो बहुत सारा बीजा के डिमांड करत हैं, भैया हमू वाला दिहा। एक बाद तो आर्डर भी अभी चलत है और यहाँ से उत्तर।